चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज के टेस्ट को। पहला क्वेश्चन है, मानव की पाचन नली लगभग कितनी फीट लंबी होती है? तो अगर आपको आंसर पता है दोस्तों नीचे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। इसका आंसर होगा दोस्तों 32 फीट, यानी कि option D is the right answer. Question number two है, मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने के लिए कितना समय लगता है? यानी कि अगर देखें तो दो धड़कनों के बीच में कितना समय होता है ये आप बताइएगा। देखिए दोस्तों, आप सभी को पता है एक मिनट में हमारा हृदय जो है 72 टाइम धड़कता है, यानी कि एक मिनट से ज़्यादा, यानी कि 60 सेकंड अगर देखा जाए तो हर एक दो धड़कन के बीच में एक सेकंड से भी कम समय होता है। तो इसका मतलब ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा 0.8 सेकंड। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थ्री है, लार किसके पाचन में सहायक होती है? इसका सही आंसर रहेगा स्टार्च, यानी कि option B is the right answer. Question number four है, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? दोस्तों अगर आपको ये टेस्ट पसंद आए, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक तो बनता है, एक लाइक जरूर करिएगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि 20 दांत जो है दो बार आते हैं मनुष्य के जीवन काल में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है दोस्तों, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत बार रिपीट हो चुका। इसका सही आंसर है छोटी आंत, यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मानव में कुल कितने प्रकार के दांत होते हैं? तो इसका सही आंसर रहेगा चार। मानव में कुल चार प्रकार के दांत होते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सेवन है, मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? ये क्वेश्चन कम से कम तीन चार बार तो मैं ही करा चुका हूं और बहुत बार रिपीट होता है। इसका सही आंसर रहेगा 7.4। क्वेश्चन नंबर एट है, निम्नलिखित विटामिनों में से किसमें कोबाल्ट होता है? दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और मुझे लगता है सभी को रट चुका होगा ये। इसका सही आंसर है विटामिन बी ट्वेल्व, यानी कि option B is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नाइन है, मनुष्य का सामान्य रक्तचाप कितना होता है? मुझे लगता है ये भी सभी को पता होगा। देखिए दोस्तों ऑप्शन बी इसका सही आंसर रहेगा, इसको करेक्ट भी कर लीजिए, 120/80 होता है। ठीक है, M M H G. I hope कि आप इसको करेक्ट कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन है, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा टाइलिन। ये क्वेश्चन भी Railway एग्जाम में तो बहुत पूछा जाता है, ठीक है, याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन है दोस्तों, मानव शरीर का रक्त बैंक खाली स्थान कहा जाता है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा प्लीहा, option is the right answer. Question number twelve है, हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है?
देखिए दोस्तों, वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और 50 में से आप कितने सही कर पाते हैं ये स्कोर जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। इसका सही आंसर है आरबीसी, यानी कि option A is the right answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 13 है, पेस मेकर का संबंध किससे है? इसका सही आंसर रहेगा हृदय, यानी कि option D is the right answer. Question number 14 है, मानव मस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र है। बहुत बार आते हैं क्वेश्चन ये वाला भी। इसका सही आंसर है सेरेब्रम, यानी कि option B is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 15 है, पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? पिट्यूटरी ग्रंथि को दोस्तों मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है और ये कहाँ स्थित होती है? मस्तिष्क में, यानी कि option A is the right answer. बहुत बार आता है। क्वेश्चन नंबर 16 है, सफेद रक्त कण का मुख्य कारक है, यानी कि व्हाइट ब्लड सेल कण का मुख्य का, कार्य है। इसका सही आंसर होगा रोग प्रतिरोध प्रतिरोधक क्षमता धारण करना। ठीक है, option C is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 17 है, रक्त में पाई जाने वाली धातु है। देखिए रक्त में पाई जाने वाली धातु है लोहा, यानी कि option D is the right answer. Question number 18 है, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो ये भी बहुत बार आता है दोस्तों, इसका सही आंसर रहेगा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, यानी कि option C is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 19 है, एंजाइम मूल रूप से क्या है? देखिए वीडियो को देखने के बाद में शेयर भी कर देना भाई अपने जितने भी ग्रुप है, ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट तक ये वीडियो पहुंच सके। इसका सही आंसर है प्रोटीन। एंजाइम मूल रूप से क्या है? प्रोटीन है। Option C is the right answer. Question number 20 है, मानव त्वचा का रंग बनता है। देखिए मानव त्वचा का जो रंग किसके कारण बनता है, बहुत बार ये क्वेश्चन आता है, मेलानिन के कारण, यानी कि option D is the right answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 21 है, वृद्धि हार्मोन कहाँ से स्रावित होते हैं? इसका सही आंसर रहेगा पिट्यूटरी, यानी कि option D is the right answer. Question number 22 है, रक्तदाब का नियंत्रण कौन करता है? अधिवर्ग ग्रंथि, यानी कि ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, जिसको हम एड्रिनल ग्लैंड भी कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 23 है दोस्तों, लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण कहाँ होता है? यानी कि रेड ब्लड सेल का निर्माण कहाँ होता है? तो इसका सही आंसर रहेगा अस्थि मज्जा, यानी कि bone marrow. Option C is the right answer. Question number 24 है, इंसुलिन कहाँ से स्रावित होता है?
तो इसका सही आंसर रहेगा अग्नाशय यानी कि पेनक्रियाज से। ठीक है, option D is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 25 है, हमारी अस्थियां तथा दांत सामान्यतः बने होते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। इसका सही आंसर रहेगा ट्राई कैल्शियम फास्फेट यानी कि option A is the right answer, tri calcium phosphate. Question number 26, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा पुष्प है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन दोस्तों Railway ग्रुप डी और एएलपी का जब एग्जाम हुआ था उसमें बहुत बार रिपीट हुआ था। इसका सही आंसर है रेफ्लेशिया यानी कि option C is the right answer, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 27 है, अरक्ता यानी कि एनीमिया किसकी कमी से होता है? इसका सही आंसर रहेगा हीमोग्लोबिन यानी कि option A is the right answer. Question number 28 है, कौन सा हार्मोन लड़ो उड़ो हार्मोन कहलाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आंसर बताइएगा सभी, ट्राई करिए। इसका सही आंसर रहेगा एड्रीनेलिन यानी कि option B is the right answer, adrenaline. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 है, ऑन्कोलॉजी किसका अध्ययन है? इसका सही आंसर रहेगा कैंसर का, यानी कि option D is the right answer. Question number 30 है, मानव शरीर में लाल रक्त कण का निर्माण कहाँ होता है? ये तो शायद रिपीट हो गया, अस्थि मज्जा आप सभी को पता चल गया होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 31 भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें पूछा जा रहा है पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्नलिखित में से किस पदार्थ में बदल जाता है? इसका सही आंसर है एमिनो अम्ल यानी कि amino acid, option C is the right answer. Question number 32 है, सोते समय रक्तदाब में आ, क्या परिवर्तन आ, क्या परिवर्तन होता है? ये भी बहुत बार आता है। क्या होता है, बढ़ता है, घटता है, या फिर पहले घटता फिर बढ़ता, पहले जैसा रहता है? देखिए सोते समय रक्तदाब में जो परिवर्तन होता है वो घटता है। ठीक है, तो सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 37, देखिए कुछ क्वेश्चन बीच में रिपीट हो गए थे वो मैंने स्किप कर दिए भाई। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 37 है, बच्चों का लिंग निर्धारण किसके गुणसूत्र से होता है? इसका सही आंसर रहेगा पिता के, यानी कि option A is the right answer. Question number 38 है, पिनियल ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? पिनियल ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? इसका सही आंसर है मस्तिष्क में, यानी कि option B is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 39 है, रक्त जमने में किस तत्व की मुख्य भूमिका होती है?
इसका सही आंसर होगा सी ए यानी कि calcium. Option A is the right answer. Question number forty very very important है दोस्तों, डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया? ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट हुआ है दोस्तों। देखिए कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि पहले भी रिपीट होते थे, अभी भी रिपीट होंगे, ठीक है। तो वही सारे क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ। अगर वीडियो पसंद आए ना प्लीज लाइक करके शेयर जरूर कर देना। इसका सही आंसर है वॉटसन एवं क्रिक ने, यानी कि option D is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 41 है, मानव शरीर के भीतर खून निम्न की उपस्थिति के कारण नहीं जमता। देखिए हमारी बॉडी में जो है ब्लड सर्कुलेट करते रहते हैं, जमता नहीं है, किसके कारण नहीं जमता? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी हिपेरिन, यानी कि option B is the right answer. Question number 42 है, शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? इसका सही आंसर रहेगा थायराइड, यानी कि option A is the right answer, thyroid is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 43 है, पीयूष ग्रंथि शरीर में कहाँ अवस्थित होती है? इसका सही आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन बी मस्तिष्क के नीचे। Very very important question. Question number 44 है, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि अंतःस्रावी तथा बाह्य स्रावी को दोनों की तरह कार्य करती है? ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार Railway में आ चुका है ऑलरेडी। इसका सही आंसर रहेगा अग्नाशय यानी कि पेनक्रियाज में। Option A is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 45 है, जीवाणु की खोज किसने की? ये भी इंपॉर्टेंट है भाई। इसका सही आंसर है ल्यूवेन हॉक, यानी कि option D is the right answer. Question number 46 है, मानव हृदय में कक्षों की संख्या है। इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए, यानी कि मानव हृदय में चार चैम्बर होते हैं, सभी को पता होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 47 है, एलिसा जांच किस रोग की पहचान करती है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी यानी कि एड्स की। क्वेश्चन नंबर 48 है, गुर्दों का कार्य कार्यात्मक इकाई है। गुर्दों की कार्य कार्यात्मक इकाई दोस्तों क्या है? Nephron. Very very important question, यानी कि option B is the right answer. ठीक है, याद रखिएगा, बहुत बार ये क्वेश्चन आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49 है, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? देखिए विटामिन सी का जो रासायनिक नाम है वो है एस्कोर्बिक अम्ल, यानी कि एस्कोर्बिक एसिड, यानी कि option B is the right answer. Question number 50 है, मूत्र का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है?
इसका सही आंसर है यूरोक्रोम, यानी कि option D is the right answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 51 है, क्लोरोफिल में क्या पाया जाता है? देखिए क्लोरोफिल में क्या पाया जाता है दोस्तों? दोस्तों मैग्नीशियम, यानी कि option C is the right answer. ये भी बहुत बार आता है। क्वेश्चन नंबर 52 है, टमाटर का रंग किसके कारण लाल होता है? इसका सही आंसर है लाइकोपिन, यानी कि option B is the right answer. अब मैं बार बार बोलूंगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो आप बोलेंगे बार बार क्यों बोल रहे हो, क्योंकि सारे ही क्वेश्चन रिपीटेड हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 53 है, पित्त कहाँ से स्रावित होता है? इसका सही आंसर है यकृत, यानी कि लीवर से। Option B is the right answer. कोशिका का बिजली घर किसको कहा जाता है? यह भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पावर हाउस ऑफ सेल, इसका सही आंसर है माइटोकॉन्ड्रिया, यानी कि option C is the right answer.